मिनिमम दो सौ रुपये से पाँच सौ रुपये प्रॉफिट मार्जिन बुक करने के लिए option trading में ट्रेड लेने से पहले हमें क्या क्या चेक करना चाहिए, वही चीज़ है आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा प्रूफ के साथ। जो मैंने ट्रेड लिया था, मैं क्या क्या यहाँ पे option trading में देखता हूँ ट्रेड लेने से पहले, जिसके लिए हर दिन 200 से लेके 500 रुपये का प्रॉफिट मार्जिन बुक मैं कर लेता हूँ। एंड ऐसा भी नहीं हर दिन मैं बुक कर लेता हूँ, मेरा लूज भी होता है, profit भी होता है, लेकिन profit का मार्जिन ज़्यादा रखता हूँ। कोई भी ट्रेडर आपको यही नहीं कह सकता कि ये ट्रेड लेने से आपको 100% ये प्रॉफिट मार्जिन बुक होगा। आप अगर बेसिक सारी जानकारी रख लेते तो आपके पास 70% चांसेस होता है प्रॉफिट मार्जिन बुक करना, जहाँ पे मनी लूज आप बहुत कम करेंगे, प्रॉफिट मार्जिन का रेशियो ज़्यादा रहेगा। मिनिमम कितना यहाँ पे आपको मनी ऐड करना होता है वो सारी चीज़ें इस वीडियो में शेयर करूंगा। एंड दोस्तों अगर आपके पास ग्रो का अकाउंट नहीं है या कहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं आपको पता नहीं है, तो लास्ट मैंने वीडियो में ना डिटेल में बताया था कैसे ग्रो में अकाउंट को क्रिएट करना होता है। जाके उस वीडियो को आप लोग देख लीजिए, आप बहुत ही ईजी है ग्रो में अकाउंट बनाना, एक बार जाके देख लीजिए तो आपको ईजी लगने लगेगा। एंड साथ ही में उसके बाद और कुछ वीडियोस मैंने अपलोड करा था कि डिलीवरी ट्रेड कैसे करना होता है मिनिमम एक इन्वेस्टमेंट लेके, तो उस वीडियो को भी जाके देख सकते हैं, तो आपको पता चलेगा कि कैसे डिलीवरी ट्रेड करना होता है। तो चलिए आज इस वीडियो में जान लेते हैं कि option trading में ट्रेड लेने से पहले एज ए beginner हमें क्या क्या चीज़ें चेक करना चाहिए, जो मैं आप लोगों को खुद का एक्सपीरियंस भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा प्रूफ के साथ। तो चलिए सीधा जाते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को ना लास्ट डे का profit मैंने जो बुक किया था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। लास्ट दिन मैं वीडियो नहीं बना पाया था एंड आज तो संडे है, आज के दिन क्लोज होता है। लास्ट 21 जून को मैंने जो profit किया था वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए कुछ स्क्रीनशॉट मैंने उस दिन लेके रखा था, लेकिन वीडियो नहीं बना पाया था टाइम की वजह से। तो यहाँ पे देखिए मैंने पुट ऑप्शन में यहाँ पे मैंने बाई करा था, जहाँ पे मुझे सेवन फोर्टी सिक्स रुपीज़ का यहाँ पे profit हुआ था। ठीक है, तो ट्रेड लेने से पहले मैं क्या क्या चीज़ें देखता हूँ वो मैं आपको बता देता हूँ। ग्रो एप्लीकेशन जब भी ओपन करेंगे यहाँ पे आपको सबसे पहले निफ्टी फिफ्टी दिखेगा, आपको बैंक निफ्टी दिखेगा। ठीक है, एंड लास्ट टाइम मैं निफ्टी फिफ्टी के ऊपर यहाँ पे ट्रेड लिया था, तो यहाँ पे मैं निफ्टी फिफ्टी में क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे देखिए मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है। मार्केट अगर नीचे जाते हैं उस टाइम पे हम लोग को पुट ऑप्शन बाई करना होता है, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो कॉल प्राइस हमें बाई करना होता है। ठीक है, अभी देखिए निफ्टी फिफ्टी है, यहाँ पे राइट साइड में ऑप्शन चेन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दिख जाएगा। लेफ्ट साइड में देखिए रेड मार्क्स हैं एंड राइट साइड में ग्रीन है, तो मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है। मार्केट अगर नीचे जा रहा है तो हमें कौन सा वाला बाई करना होगा, राइट साइड, यानी कि पुट प्राइस बाई करना होगा। अभी तो फिलहाल संडे के दिन मार्केट ऑफ रहता है। यहाँ पे मैं 21 जून का मैंने जो दिखाया था, 21 जून का स्क्रीनशॉट्स है वो। अभी मान लीजिए आज मार्केट खुला हुआ है, अभी मार्केट अगर खुला हुआ है तो मार्केट कौन से साइड में जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब पुट प्राइस हमें बाई करना होगा। अभी मान लीजिए पुट प्राइस में यहाँ पे देखिए ऊपर के जो बीच में जो लाइन देख पा रहे हैं इसको एट द मनी कहते हैं। एट द मनी के ऊपर पुट प्राइस जो होता है ना, जहाँ पे 133 112 लिखा हुआ, इस साइड को कहता है out of the money and इसके ठीक नीचे इसको कहता है in the money. And left side में कॉल प्राइस जो है, कॉल प्राइस का लाइन के ऊपर जो होता है उसको कहता है इन द मनी, लाइन के नीचे के बोला जाता है आउट ऑफ द मनी. अभी मान लीजिए हमें तो पुट प्राइस बाई करना होगा, तो अभी पुट प्राइस मान लीजिए एक सौ अट्ठावन जहाँ पे लिखा हुआ है 158, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं एक लॉट को बुक करता हूँ। एक लॉट बुक करने के लिए यहाँ पे कितना चाहिए हो रहा है, नीचे देखिए चार हज़ार छियासी, लेकिन मेरे पास उतना पैसा है नहीं है। हम लोग सत्ताईस सौ से नीचे या दो हज़ार में करना चाहते हैं तो बैक आ जाता हूँ। हम लोग इन द मनी से अगर बाई करना चाहते हैं तो ज़्यादा पैसा यहाँ पे चाहिए, तो हम लोग आउट ऑफ द मनी से पुट प्राइस में बुक करेंगे। यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, सिक्सटी है, फोर्टी नाइन है, थर्टी नाइन है, तो थर्टी वन वाला करेंगे। तो यहाँ पे बाई में क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए पच्चीस लॉट कितना आ रहा है, आठ सौ इक्कीस रुपये। तो यहाँ पे मैं और दो लॉट ले सकता हूँ, लग नहीं मैं तीन लॉट नहीं दो लॉट ही ले सकता हूँ, जहाँ पे सोलह सौ रुपये लग रहा है। ठीक है, इसको अगर मैं बाई कर दिया तो इकतीस पॉइंट नाइन्टी फाइव रुपीज़ में आ रहा है। अभी मान लीजिए मार्केट और भी नीचे जा रहा है तो यहाँ पे मेरा profit बनता जाएगा। ठीक है, यहाँ पे इस ट्रेड को लेने से पहले आपको क्या देखना होगा, वो देखना होगा कि ये देखिए थर्टी वन में मैं क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे पुट में क्लिक कर देता हूँ, नीचे आइए, यहाँ पे आपको ना buy orders and sell orders दिखेगा। बाई ऑर्डर्स का परसेंटेज अगर पचास से ज़्यादा है, लोग आके यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे बाई कर लेता हूँ। ठीक है, तो आपको दिखेगा कि हाँ यहाँ पे बाई करने से ज़्यादा फायदा होगा। ठीक है, अगर बाई ऑर्डर्स थर्टी परसेंट है, सेल ऑर्डर्स सेवेंटी परसेंट है, तो हमें नहीं बाई करना है। तो मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा होगा तो हमें कॉल प्राइस में जाके एक बार चेक करना होगा। लेकिन यहाँ पे हमें पता चल रहा है मार्केट नीचे की तरफ ही जा रहा है, तो यहाँ पे ज़्यादातर बाई ऑर्डर्स ही दिखाएगा। देन आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद जो लास्ट वाला जो कैंडल आप देख पा रहे हैं, ठीक है, एकदम लास्ट में रेड वाला, ये देखिए ऊपर की तरफ यहाँ पे ज़्यादा बॉडी नजर आ रहा है, ऊपर की तरफ कोई शेडो नहीं है, शेडो नीचे है। देखिए छोटा सा पतला सा जो लाइन दिख रहा है इसको क्या कहता है, नीचे की तरफ आ रहा है उसको शेडो कहते हैं। एंड इसको क्या आता है, बियरिश कैंडल, एंड इसको कहता है बुलिश कैंडल। अभी मान लीजिए यहाँ पे आपको हैमर भी देखना होगा। हैमर किसको कहता है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कैंडल जहाँ पे ये जो ब्लू आप फुल स्टॉप देख पा रहे हैं, इसके राइट साइड में एक कैंडल है जो कि ऊपर की तरफ ग्रीन में, जो ग्रीन कलर में है ना, एक ग्रीन कलर में ऊपर की तरफ यहाँ पे हैमर बना हुआ है। ऊपर की तरफ अगर, अगर हैमर बना हुआ है, नीचे की तरफ अगर ये पतला लाइन है, शेडो है, तो मार्केट ऊपर जाने का चांसेस है। जो लास्ट वाला कैंडल है ये ऊपर ज़्यादा है, नीचे शेडो कम है, तो यहाँ पे मार्केट ऊपर जाने का नेक्स्ट जो होगा, मार्केट ऊपर जाने का ज़्यादा चांसेस है। यहाँ पे देखिए रेड वाला में जहाँ पे मैंने क्लिक किया, उसके लेफ्ट साइड में देखिए एक यहाँ पे कैंडल है जिसका शेडो ऊपर की तरफ है एंड नीचे हैमर की तरफ बन रहा है। ठीक है, अगर ऐसा हो रहा है तो मार्केट नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। तो ऐसा जब भी फील होता है तब भी आप बाई कीजिए। एंड उसके साथ साथ आपको देखना होगा, अगर मान लीजिए कोई भी प्राइस मार्केट का भी पचास रुपये चल रहा है, आपको लग रहा है कि अभी ये फोर्टी एट में जा सकता है, फोर्टी सिक्स में जा सकता है, फोर्टी सेवन में जा सकता है, देन ऊपर जा सकता है, तो उस टाइम पे आप वेट कीजिए, आप पचास रुपये में उसे मत खरीदिए।
आप उसको 47 में खरीदिए, उसके बाद वो जब भी ऊपर जाएगा एक छोटा मोटा profit लेके वहाँ से एग्जिट हो जाइए। तो ऐसे ही हमें करना होता है। एंड पर डे एक अमाउंट रखिए 300 या 200 रुपये, इससे ज़्यादा मैं लूज़ नहीं करूँगा, इससे ज़्यादा मैं profit के पीछे मैं नहीं भागूंगा। अगर आपके पास 2000 है, ट्राई कीजिए लगभग उसको आप एक महीना तक उसे यूज़ कर पाए, ठीक है। अगर आप हर दिन 500-600 लॉस कर रहे हैं तो आप दूसरे दिन आपको मन भी नहीं करेगा कि सीखने के लिए। तो आपको पैसे को बचाना है एंड हर दिन आपको सीखने के लिए 200 से 300 रुपये आपको रखना होगा। अगर लूज़ करता हूँ तो मैं इतना लूज़ करूँगा, अगर जीतूंगा, अगर 500 रुपये हो गया, 400 रुपये हो गया, मुझे और पैसा नहीं चाहिए, आज के दिन यहाँ पे एंड कर देते, एग्जिट कर देते। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे ट्रेड करता हूँ, सीखता हूँ। एज ए beginner आपको यही सारी चीज़ें पता होना चाहिए, कैंडल्स कैसे पहचानना होता है, बाई ऑर्डर्स का परसेंटेज कितना है, एंड जब भी कोई चीज़ें बाई करते हैं तो उसमें थोड़ा सा वेट कीजिए, अगर ये थोड़ा सा कम में आता है उसमें मैं बाई करूंगा, ठीक है। पुट प्राइस क्या है, कॉल प्राइस क्या है, ये सारी चीज़ें जानने के बाद क्या होगा, अब धीरे धीरे आपको लगेगा कि हाँ मैं सीख रहा हूँ, एज ए beginner मुझे जो जो पता होना चाहिए, मेरा profit भी हो रहा है, profit का मार्जिन ज़्यादा हो रहा है एंड लॉस का मार्जिन कम हो रहा है। जब भी आप लोग यहाँ पे सीखने लग जाएंगे उस टाइम पे आपका मान लीजिए 10 ट्रेड लिया टोटल, 10 में से आप 3 लूज करेंगे, 7 आप profit करेंगे, ठीक है। आपका ये रेशियो ऐसा रहेगा। यहाँ पे अगर विदाउट नॉलेज क्या होता है कि आप हारेंगे भी जीतेंगे भी, लेकिन आपको मजा नहीं आएगा एंड एक दो दिन करेंगे आप छोड़ देंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा एंड आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। एंड इस वीडियो में कोई भी चीज़ें अगर मिसिंग था आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आप लोगों को कोई भी जगह पे डाउट कुछ भी हो रहा है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले कोई ऐसे नई वीडियो में। आज के लिए इतनी ही, thank you.